बहुत स्वादिष्ट लग रही है ये सब्ज़ी। Kitchen lover TV channel में आप सबका स्वागत है। नमस्कार, आज हम chana Dal और patta gobi को साथ में मिला के सब्ज़ी बनाएंगे। तो सबसे पहले देखिए, ये दो सौ ग्राम मैंने patta gobi लिया है, ये एक बड़ा प्याज है और ये एक टमाटर है और ये सौ ग्राम chana Dal लिया है, एक घंटा पहले भिगा के रखा है। ये तीन टेबलस्पून मैंने तेल लिया है। इसमें दो हरी मिर्ची और छह लहसुन की कली जिसको बारीक काट के रखा है। तो आइए हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें चने दाल को उबालना है। ये मैंने बहुत अच्छे पानी से धो के रखा है। अब हम गैस स्टार्ट कर देंगे और इसमें एक चौथाई चम्मच हमने नमक डाला है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। और इसमें मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी डाली है। बस इसे थोड़ा मिक्स कर लेंगे और ये कुकर को हम बंद करेंगे और इसे कम से कम चार से पाँच सीटी लगाएंगे या जब तक दाल पूरी तरह से गल न जाए। अब हम साथ में सब्ज़ी भी बनाएंगे, तो इस कुकर को हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं। बस ये दूसरी गैस पे हमने शिफ्ट कर दिया है और ये गैस स्टार्ट करके हमने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई को थोड़ा गर्म होने देंगे। तो ये हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। इसमें हमने ये तेल डाल दिया है। तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये एक चुटकी हींग डाली है और आधा टीस्पून हमने जीरा डाला है। ये लहसुन भी हमने डाल दिया है, हरी मिर्ची और ये कड़ी पत्ता। बस इसे थोड़ा सौते कर लेंगे। लहसुन तेल में पकती है तो बहुत अच्छी सी महक आती है। ये लहसुन सौते हो गई है। अब इसमें ये प्याज डाल देंगे। प्याज को हम थोड़ा सा भूनेंगे जब तक ये प्याज नरम ना हो जाए। हमें एकदम ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा इसे नरम ही करना है। प्याज नरम हो गया है। अब इसमें हमने patta gobi डाल दी है। इसे थोड़ा सा चलाते रहेंगे। patta gobi बहुत जल्दी ही पक जाती है। अब इसमें एक चौथाई चम्मच हमने हल्दी डाली है, आधा टीस्पून लाल मिर्ची है, एक टेबलस्पून मैंने धनिया डाला है। अब इसे थोड़ा मिक्स करेंगे।
बस ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। मसालों को आप अपने स्वाद अनुसार इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। patta gobi को हम सिर्फ दो मिनट के लिए ही पकाएंगे। ये दाल का कुकर हमने गैस बंद कर दिया है। आइए हम कुकर को खोल के देखते हैं। तो ये कुकर हमने खोल दिया है और ये देखिए दाल दाल पक गई है। ये देखिए दाल एकदम परफेक्ट अच्छी तरह से पक गई है। दो मिनट हो गए हैं। अभी ये ढक्कन हमने खोला है। patta gobi एकदम सही तरह से पकी है। ये chana Dal को भी हम इसमें डाल दिया है। इसे ज़रा मिक्स कर लेंगे और अब इसमें ये टमाटर भी डाल देंगे। टमाटर को भी हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। और अब इसमें ये दो टेबलस्पून हमने नारियल कद्दूकस करके डाला है। आप चाहो तो आपके हिसाब से और ज़्यादा भी डाल सकते हो। इसे सिर्फ हम एक मिनट के लिए ढक के रखेंगे। एक मिनट हो गया है। अब ये सब्ज़ी हमारी एकदम तैयार हो गई है। इसमें ये दो छोटी इलायची हमने डाली है। इलायची लास्ट में इसके लिए डाला है क्योंकि इसका बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। इसमें हमने हरा मसाला भी डाल दिया है। और अब इसमें हमने ये आधा चम्मच गरम मसाला डाल दिया है। बस इसे मिक्स कर देंगे। ये सब्ज़ी की जो क्वांटिटी है वो चार से पाँच लोगों की सर्विंग के लिए है। और ये गैस हमने बंद कर दिया है। ये सब्ज़ी को हम बाउल में डाल रहे हैं। सब्ज़ी की बहुत अच्छी सी महक आ रही है। तो बन गई हमारी chana Dal और patta gobi की सब्ज़ी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम फिर मिलेंगे आपके साथ में एक नई वीडियो, एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।